है मुझे तीन साड़े तीन धरम का अन रखा हुआ है आप देख सकते हैं हेलो गाइस स्वागत है आपके एक नई वीडियो में उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे और आज है फ्राइडे जुमे का दिन इसलिए पूरी यूएई में जुमे को छुटी रहती है फ्राइडे वाले दिन और सटर्डेक या संडे को भी कहीं कहीं होती लेकिन हर जगह नहीं अभी चलते हैं हम नीचे दुकान पार दही लाने के लिए देखें यहां की यह सिक्के तो गाइस यह रही हमारी लिफ्ट मैं लिफ्ट से ही जाता हूं आम से पहुंच जाते हैं नीचे तो गाइस मैं तही ले आया हूं दुकान से नीचे से आप देख रहे हैं यह मिला है मुझे तीन साड़े तीन धरम का लगबग हो गया सतर रुप सतर रुपए गया है दोस्तों मैं आ चुका हूं बाहर ढहलने के लिए कि कल वारिश होई ती तो कापी ठेड़ना मौसम है जादा गर्मीन नहीं है यह आप चेक करें जड़ा और सूरजूब नहीं वाला है लगबग तो गाइस सामने रहा चांद आप देख रहे हैं यह रहा चांद और यह सारी बिल्डिंग्स यहां बन रही है कुछ बिल्डिंग्स इस सामने स्कूल है तो गाइस अभी हम जा रहा है सुपर मार्केट घर का समान लाने के लिए और आपको दिखाएंगे सुपर मार्केट में समान सस्ता है महंगा है इंडिया के मुकाबले यढिया को कि अपनार balरा लाव जाओ मत उ cozy इंडिया का बिल्डिया का बिल्काल के मुढ़ले यजा रह मुक क्वेशत क्या कर दो और प्राइस्agement तो गाइस अब लोग बहुत चुके हैं नैस्टो हाइफर सुपर मार्केट में और गाइस आप इस तरफ देख रहे हैं इदर लोग बार भी क्यूब करने आते हैं कैमरे में आपको शायद ना दिखाई दे रहे हूं शायदा सिभन स्क्राइए लिए अभी हमारी रा पार्व हो रही है और हम बाहर आ चुके ए गाड़ी से में लेनी और आप परसेंट टू सेवेंटी परसेंट तो गाईस हम लोग आ चुके हैं सुपर मार्केट के अंदर आप देख रहे हैं यहां पर बहुत सारा सामान रखा हुआ है मसाले चाहिए है मैं इसमें उस्ते हुआ है जांके साइब आटे ले लिया है यहां से आप ले सकते हैं और दोस्तों इस तरह रखे हैं चावल आप देख रहे हैं जड़ा से और यह संफ्लावर का ओईल है यह बिल्कुल फैट नहीं होता इसमें बिल्कुल भी और गाईस हमने लिए हैं गुलाब जामुल जो 6 दारम के हैं यह हो गए है 90 रुपी 90 रुपी और दोस्तों इस तरफ सब्चियां हैं और इस तरफ जो है फ्रूड बेगार रखे हुए हैं यह हर तरही के गाफ से ही मिल जाएगा आपको तो गाईस हमने लगबक सामान खरी दी लिया है पेम गाउसे तरह देख रहे हैं दर बरतन वेगरा सारा सामान रखा हुआ है आप देख सकते हैं और यह रेटिवेट नोटीयां है एंन्हें ऐसे खा सकते हैं गरम करके खा लोगी कोई मस्ला है यह है तो घाईस यह रही तैनल यह कान कितने की हैं दस दरम कियें यह यह बसकिये दस दरहम की छे हैं लगबग 220 रुपेगी दोस्तों मैं आ चुका हूँ मार्केट से बापस और सारा समान खरीब लिया और जो समान था वो लगबग 270 दरहम का पड़ाव आप कैक्पूलेशन कर लेना कितने इन रुपीस हुए 22.70 से गुड़ा करके और मिलते हैं जल्द नेक्